skipping weight loss के लिए बहुत ही मददकार माणी जाती है और सबसे अच्छी बात यह है कि ये दिन के किसी भी समय और घर के किसी भी कोने में आसानी से की जा सकती है वज़न घटाने के लिए रसी कूदना सबसे अच्छी exercise मानी जाती है लेकिन रसी कूदने से आपका वज़न कैसे कम होता है इसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है रसी कूदना वैसे तो सबसे अच्छी कार्डियो एक्सेसाईज है जिसका असर बहुत धीरे लेकिन लंबे समय तक चलने वाला होता है लेकिन रसी कूदना सभी के लिए आसान नहीं होता हम सब ये काम बच्पन में तो बहुत आसानी से कर लेते थे लेकिन भड़ती उम्र और मोटापे के साथ रसी कूदना खुड़ा मुश्किल हो जाता है तो इसके लिए अगर आप रसी कूदना शुरू कर रहे हैं तो फिर आपकी ये बहुत जाधा कैलरीस बट करने में मदद करेगा और सबसे जरूरी बात ये है कि आप इसे घर के किसी भी कोने में और दिन के किसी भी समय में आसानी से यूज़ कर सकते है तो आपके हिसाब से आपको कौन सा skipping rope यूज़ करना चाहिए इसके लिए नीचे description में link पे klik कीज़े या फिर उपर eye button पे skipping करना एक बहुत ही अच्छी exercise माना जाता है लेकिन इसका असर धीरे धीरे body पे दिखता है इसलिए आपको इसे लंबे समय तक और regularly करना है I know कि जिनका वसन बहुत जादा होता है उनके लिए skipping करना बहुत मेहनत का काम हो सकता है Generally experts recommend करते हैं कि आप दिन में 10 से 20 मिनट तक skipping करें इससे आप enough calories burn कर सकते हैं आपको जानकर हैरानी होगी सिर्फ एक मिनट दिन में skipping करने से आपकी body 15 से 20 calories burn करती है इसी तरह अगर आप 15 मिनट तक skipping करें तो एक session में 200 से 300 calories burn कर सकते हैं शुरुआत में आपको कम से start करना है और फिर धीरे धीरे time बढ़ाते जाना है या तो फिर आप 5-5 मिनट करके time gap देके पूरे दिल में 20 मिनट कमपीट कर सकते हैं जैसे भी आप comfortable पीट करें skipping करते वक्त इन बातों का ध्यान रखें एक खुली जगह पर जैसे कि garden या terrace पर skipping करें एक अच्छी quality की skipping rope यूज़ करें मजबूत पकड़ने में आसान और बहतर quality की skipping rope आपके लिए बहुत बहतर होगी और इसी के साथ ये ध्यान रखें कि plastic की skipping rope ना यूज़ करें अपनी height के हिसाब से skipping rope यूज़ करें skipping करते समय अपने पेरों पर या घुटनों पर अधिक दबाव ना डालें एक बार में 30 से 40 बार ही rope होगे उसके बाद थोड़ा break ले और फिर दुबारा start करें हाला कि जब आप इसकी शुरुआत करेंगे तब आपको बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है पर पोशिश करें कि आप दिन में कम से कम 10 मिनट skipping करें और धीरे धीरे इस time को बढ़ाते चाहिए तब आपके muscles बहुत अच्छे से tone हो जाएंगे ध्यान रखे कि पेट की चर्वी कम करने के लिए आप पेट को tight रखकर ही skipping करें इसी से आपको ज्यादा फाइला मिलेगा खाली पेट या खाना खाने के तुरंत बाद skipping ना करें आपको लगेगा कि 10 मिनट में खाना आ रहा है चलो मैं skipping कर लेता हूँ पर नहीं ऐसा मत कीजिए ऐसा करने से पेट में दर्द होगा तो ध्यान रखे कि खाना खाने से 2 घंटे पहले या फिर 2 घंटे बाद ही skipping करें हर्णिया, दिल की बिमारी, C-section, प्रेगनेंसी या एक्स्ट्रीम घुटनों का दर्द हो तो इसे प्लीज अपनी डॉक्टर की सला से ही करें रसी कूरने के फाइदे बलकि आपकी रोज़ाना की लाइफ में भी एक डालन्स बना रहता है रसी कूरने से ना सिफ़ आपकी हाथ और पैरो की exercise होती है बलकि आपकी पूरी बाडी की exercise होती है जिससे की पूरी बाडी एनरजेटिक हो जाती है अगर आपको अपनी बॉडी को टोन करना है तो रस्ती कूदने से ज्यादा बेहतर उपाई कोई नहीं है रस्ती कूदने से आपके एक हातों और पेरों की खटिया भी बहुत मस्बूत होती है इससे चेहरे पर और बॉडी में भी एक ग्लो आता है कैंसर, टाइप 2 डाइबिटीज और बहुत सारी अन्य बिमारियों से बचने के लिए की स्किपिंग रोप बहुत ही फाइदिमन्द है क्योंकि ये बहुत जल्दी मोटापा कम करता है जो कि बहुत सी बिमारियों की एक बहुत बड़ी बज़ा है तो छल्दी से इंच डाउन रोप ले लीजे और कूदना शुरू कीजे और हमें कॉमेंस में बताइए कि आपने कितने दिदों में कितना वेट लूस किया